नशा बेचने से रोकना अच्छी बात है लेकिन अगर नशीले पदार्स बेचने से मना करने पर हत्या कर दी जाए तो कोई कभी ऐसा साहस नहीं कर पाएगा दरसल बहादुरगड में एक युवक की पीट पीट कर हत्या करने का मामला सामने आया है मिर्तकी पहचान 29 साल के करन के रुप में हुई है करन कबीर बस्ती का रहने वाला था और मज़दूरी का काम करता था करन के छोटे भाई आयूश का कहना है कि उसका बड़ा भाई पिछले करीब दो साल से दुरगा कॉलनी के अनिल के साथ रह रहा था और अनिल की सिविल अस्पताल के पीछे एक बस्ती में किर्याने की दुकान है जो नशीला पदार्थ भी बेचता है उन्हें सूचना मिली थी कि भाई करन को मिर्त अवस्था में हस्पताल ला गया है जब आयुष ने अनिल की दुकान पर जाकर लोगों से पूछताज की तो सामने आया कि अनिल और अने छे युवकों ने मिलकर लाटी डंड़ों और लाद घूसों से उसके भाई के साथ मात पीट की है तो राज़नाम का प्रश्चून की दुकान थी तो अनिल की दूकान थी दोस्ट की मेरा भाई काम करता था तो ये परचुन की दुकान में ये अनिल वो दो नम्मर के काम करता था जैसे जो आज़ा समयक ये चीज बेचते थे लोग तो मेरे भाई के ओपर फोर्स कर रहे थे कि मेरा भाई भी बेचे मामले को लेकर पुलिस ने मिर्तक युवक के परिजनों की शिकायत के आधार पर केस दर्ज कर लिया है पुलिस की माने तो सभी आरोपियों की पहचान हो चुकी है और उनकी ग्रफतारी की कोशिशें शुरू कर दी गई है मगर कोई भी पुलिस अधिकारी इस संबंद में कैमेरे के सामने कुछ भी बोलने को तयार नहीं है हाला कि अब देखना दिल्चस्प रहेगा कि मामले को लेकर पुलिस कब तक आरोपियों को ग्रफतार कर पाती है बहादुर्गर्चे प्रवीन कुमार धन्खण पंजाब केसरी टीवी हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद